जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे पड़ोसी लुटेरे की, या कहें हमारे पड़ोसी देश की। जी हां, आपने सही समझा, इस वीडियो में बात होने वाली है China की। चीन का लगातार विकासशील और गरीब देशों को कर्जा देना और उसके बाद Pakistan और Sri lanka जैसे देशों की अर्थव्यवस्था का कूड़े में गिर जाना, इन सब चीजों के बाद दुनिया को पता लग चुका है कि चीन आखिरकार कितना बड़ा चालबाज देश है। गाइस, चीन इतनी बड़ी पावर बनने से पहले एक बिजनेसमैन है, एक अच्छा बिजनेसमैन जिसने अपना माल पूरी तरह से पूरी दुनिया में बेचा है। चीन ने अपना इतना माल बेचा है दुनिया में, इतना माल बेचा है कि आज उसकी औकात इतनी हो गई है कि वो दुनिया के और गरीब देश जिनके पास पैसा नहीं है उनको कर्जा दे रहा है। उनके देश में सड़कें, अस्पताल, रेलवे लाइन बिछाना, ये सारे काम चीन आखिर कर क्यों रहा है, इसके पीछे बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन China यहाँ पे एक शर्त रखता है कि हम आपको कर्जा दे रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, लेकिन उसमें कंपनी हमारी यूज होगी, सीनियर लेवल पे वर्कर्स और मैनेजर्स हमारे यूज होंगे। तो बात वही है गाइस, पहले कर्जे पे पैसा दे दो, बाद में अपनी ही कंपनी को भेज के वहां पे अपना ही माल उस देश में बेच के वो पैसा वापस ले लो। आम के आम और गुठलियों के दाम। और इन लोगों के लिए China का बिहेवियर बदतर से बदतर होता है। सीधे मुंह इन लोगों से बात नहीं करते, तनख्वाह टाइम पे नहीं देते, ना के बराबर बहुत ही कम तनख्वाह पे ये लोग काम कर रहे हैं, क्योंकि गरीबी है, बेरोजगारी है इन देशों में, इसलिए मजबूर है लोग इन चाइनीज कंपनियों के अंडर में काम करने में, क्या करे। अब ये देखो, ये साढ़े चार फुट का चाइनीज Pakistan की पुलिस की गाड़ी के ऊपर, बोनट के ऊपर खड़ा होके पुलिस को ही ऑर्डर दे रहा है। ये औकात है Pakistan की China के आगे, जो पूरी दुनिया में ये बोलता फिर रहा है कि China ने हमारा बहुत डेवलपमेंट किया है, China ने हमारे इतनी मदद करी है, उसने ये मदद करी है। और ध्यान से देखो इस फोटो में Pakistan का झंडा इस साढ़े चार फुट के चाइनीज के पैरों के नीचे है। किसी भी देश का झंडा किसी दूसरे देश के आदमी के पैर के नीचे होना सबसे बड़ा अपमान है उस देश का। अरे इसको क्या कहूं मैं, अबे साढ़े चार फुट ये गाड़ी से नीचे उतर जा, नहीं तो गिर गया तो चोट लग जाएगी, फिर दवाई के नाम पे चमगादड़ का सूप मांगेगा और उसको पी के कोरोना फैलाएगा इधर तू। दोस्तों अब बात करते हैं Sri lanka की। दरअसल Sri lanka की इकोनॉमी दो चीजों पे मेनली निर्भर करती है, पहला है खेती, दूसरा है पर्यटन। पर्यटन पर तो कोरोना ने बैन लगा ही दिया, और दूसरी बची खेती, उस पर China की सरकार और Sri lanka की सरकार दोनों ने मिलकर ढंग से सेंध लगाई है। Sri lanka में खेती के लिए मेनली यूरिया, पोटाश और जितनी भी सिंथेटिक खादें होती हैं ये सब यूज होती थी। अब ये लोग अपने देश में तो ये बनाते नहीं थे, इनके पास टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो ये लोग इसको बाहर से इंपोर्ट करते थे। यहाँ के प्रधानमंत्री ने क्या करा, यूरिया, पोटाश और सारी सिंथेटिक खादों के आयात पर ब्रेक लगा दिया, आयात पर रोक लगा दी। तो ये सारी सिंथेटिक खाद पे बैन लग जाने के बाद इनको बड़े पैमाने पे जरूरत पड़ी ऑर्गेनिक खाद की। और ऑर्गेनिक खाद क्या होती है, ये केंचुआ, गाय का गोबर, ये सब बायोडिग्रेडेबल चीजों से बनाई जाती है। अब ऑर्गेनिक खाद इनके देश में तो इतनी थी नहीं, तो इन्होंने China से इंपोर्ट करने की सोची। अब China ने इनको यहाँ पे ऐसी सेंध लगाई, China ने इन लोगों को सत्तर मिलियन अमेरिकी डॉलर की ऑर्गेनिक खाद बेची। लेकिन China तो चोर है, धोखेबाज है।
सारी की सारी ऑर्गेनिक खाद डिफेक्टेड निकली, वो पौधों को, पेड़ों को फायदा देने की बजाय उसमें बीमारी घुसेड़ दी, उसमें बैक्टीरिया घुसेड़ दी, सारी फसल इनकी चौपट हो गई। कोरोना की वजह से पर्यटन तो चौपट हुआ ही था, चीन ने डिफेक्टेड खाद बेच के इन लोगों की खेती भी चौपट कर दी, इन लोगों की कमाई के सारे धंधे बंद हो गए। फिर sri lanka ने ये सारी खाद वापस China को पैक करके भेजी। अब इसको सिर्फ China तक भेजने भेजने में sri lanka का 7 मिलियन अमेरिकी डॉलर का खर्च आया। वाह रे China, तेरे से बड़ा लुटेरा नहीं देखा मैंने। देखो इसको, इतना मोटा हो गया, भाई कितना खाएगा, पेट नहीं भरा तेरा। वो क्या कॉकरोच का सूप बना के ला, मोटे को खिलाना है। इस त्रासदी के बाद sri lanka में खाद का संकट ऐसा आया, खाद्यान्न उसके देश में कम पड़ गए, अपने खुद के देश को खिलाने के लिए गेहूं और चावल sri lanka को बाहर के देशों से आयात करना पड़ गया। China यहाँ पे भी पीछे नहीं रहा, उसने पहले तो इनकी खेती चौपट करी और उसके बाद अपना गेहूं और चावल इनको चेप दिया, इनको बेच दिया। अब मैं आपको बताता हूं sri lanka के दक्षिणी हिस्से में स्थित Hambantota पोर्ट के बारे में। साल 2017 में श्रीलंकन पोर्ट्स अथॉरिटी यानी SLPA ने HIPG यानी हम्बनटोटा इंटरनेशनल पोर्ट्स ग्रुप का गठन किया, जिसने बाद में China की कंपनी के साथ ज्वाइंट वेंचर किया, जिसमें China की कंपनी को इसका 85% स्टेक दे दिया गया। बाकी के बचे खुचे हिस्से का इन्वेस्टमेंट श्रीलंकन सरकार ने अपने कंधों पर लिया, लेकिन जब वो समय रहते इसको भर नहीं पाए तो China ने sri lanka को एक और धोखा दिया और ये Hambantota पोर्ट 99 साल के लिए लीज पर ले लिया। अब पूरा कंट्रोल China का Hambantota पोर्ट पर है अगले 99 इयर्स के लिए। सोचो गाइस, अगले 99 साल में कितना कमाएगा ये इस पोर्ट से। और ये लुटेरा China यहीं नहीं रुका, इसने और देशों पे अत्याचार करने और और देशों को लूटने की साजिशें रची, जिसमें से एक उदाहरण है Taiwan. दरअसल China Taiwan को अपने बाप की जागीर समझता है। उसका कारण ये है कि साल 1945 में Taiwan को अंग्रेजों ने China को सौंपा था। इसकी जस्ट थोड़ी सी हिस्ट्री समझा देता हूं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे कि अंग्रेजों ने Taiwan को China को क्यों सौंपा। साल 1895 में फर्स्ट सीनो जापानीज वार यानी पहला China जापान युद्ध में जब China जापान से हारा, उस टाइम Taiwan China की क्विंग डायनेस्टी का हिस्सा हुआ करता था। तब China की क्विंग डायनेस्टी ने शिमोन सेकी ट्रीटी के तहत ये द्वीप जापान को सौंप दिया। उसके बाद साल 1945 तक, जब तक जापान पर परमाणु बम नहीं गिरा था अमेरिका का और वर्ल्ड वॉर का एंड नहीं हुआ था, तो साल 1945 में जापान ने ये सब होने के बाद जब वर्ल्ड वॉर टू में सरेंडर किया, तब ये छोटा सा द्वीप Taiwan China को सौंप दिया गया। China का official name PRC, publication Republic of China है, लेकिन Taiwan का ऑफिशियल नाम आरओसी, रिपब्लिक ऑफ China है। तो इनका नाम भी मिलता जुलता है, भाषा भी सेम है, इसलिए China Taiwan को अपने बाप की जागीर समझता है और उस पर हक जताता रहता है। इसके अलावा चीन का लगातार जापान से भी क्लैश चलता रहता है। जापान के कुछ ऐसे आइलैंड उन पे अपना हक जताता रहता है, अपनी आर्मी को, अपनी नेवी को वहां पे भेज देता है। और भारत के साथ भी उसने गलवान घाटी में यही करने की कोशिश की, लेकिन भारत के वीर सपूतों ने, हमारे जवानों ने जो इन चाइनीज 4.5 फुट के फौजियों की गर्दनें तोड़ी हैं, उसके बाद से इसकी हिम्मत जवाब दे गई है और अब ये भारत की तरफ उंगली उठाने से पहले 100 बार सोचेगा। ये उन्नीस का हिंदुस्तान नहीं है, ये 2022 का हिंदुस्तान है। आज वर्ल्ड को डोमिनेट कर रहा है हमारा हिंदुस्तान। आप ये तस्वीर देखो, अभी क्वाड देशों की मीटिंग में जापान में हमारे प्रधानमंत्री श्री मोदी जी गए हुए हैं और सारे नेता उनके पीछे चल रहे हैं और मोदी जी जापान के पीएम के साथ आगे आगे चल रहे हैं। अमेरिका का राष्ट्रपति जो बाइडन पीछे चल रहा है, आगे मोदी जी चल रहे हैं। ये तस्वीर भारत के प्रभुत्व और भारत की महत्वता का पूरे विश्व में वर्णन करने के लिए काफी है। अब China जब अंतर्राष्ट्रीय मंच पर गलवान घाटी में अपने ही बिछाए हुए जाल में फंसा, तब उसने अरुणाचल प्रदेश पे अपना दावा ठोक दिया ताकि लोगों का ध्यान गलवान घाटी से हटके अरुणाचल प्रदेश में आ जाए। ये China की दोहरी चालें हैं और कुछ नहीं है। जब वो फंस जाता है तो कहीं और मोर्चा खोल देता ताकि पुराने मैटर को दुनिया भूल जाए, और कुछ नहीं है। इससे ज्यादा China कुछ नहीं कर सकता अब हिंदुस्तान का, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मंच पे रूस वो भी हिंदुस्तान के मैटर में हिंदुस्तान का साथ देगा, China का साथ कभी नहीं देगा, बल्कि वो मीडिएटर बन के हम दोनों का युद्ध शांत करवाने की सोचेगा, क्योंकि रूस का भी China के अलावा ज्यादा कोई दोस्त है नहीं। नाटो और यूरोपियन यूनियन ये सब मिलकर रूस को दबाना चाह रहे हैं। अब रूस के पास भी पावर होने के लिए हिंदुस्तान और China का उसको साथ होना बहुत जरूरी है, इसलिए रूस हमेशा यही चाहेगा कि हिंदुस्तान और China में हमेशा दोस्ती बने रहे। इसलिए रूस का रुख हमेशा ऐसा रहता है कि वो मीडिएटर बन के रहे और हमारी लड़ाई को हमेशा खत्म करवाने की सोचे। लेकिन गाइस अब एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि साल उन्नीस सौ इक्यानवे के आसपास जब China और हिंदुस्तान दोनों की अर्थव्यवस्था लगभग सेम थी, बल्कि China की अर्थव्यवस्था उस टाइम भारत से नीचे थी, तो आज China इतना आगे कैसे बढ़ गया और इंडिया इतना पीछे कैसे रह गया? साल उन्नीस सौ अस्सी के आसपास China में आर्थिक विकास, औद्योगिकीकरण, इन सब की मांग उठने लगी। लेकिन China में असली बदलाव की शुरुआत साल उन्नीस सौ अट्ठासी से उन्नीस सौ नब्बे के बीच में शुरू हुई। इस टाइम दुनिया में इंडस्ट्रियलाइजेशन अपने उफान पर था, क्योंकि नई नई मशीनें आ गई थी, कूलर, पंखा, टीवी, मोबाइल, मोटरसाइकिल, नई नई गाड़ियां। तो दुनिया में और खास तौर पर ये जो एशियाई देश थे इनमें इनकी डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ रही थी, क्योंकि ये टेक्नोलॉजीज जितनी भी नई आती है पहले पश्चिमी देशों में आती है। अब उन्नीस सौ नब्बे के आसपास ये टेक्नोलॉजीज एशियाई देशों में, भारत, China, बांग्लादेश, Pakistan, इन सब देशों में भी आई, तो इन देशों में एकदम से इसकी डिमांड बढ़ी। अब ये जो पश्चिमी देश थे इनके पास लिमिटेड फैक्ट्रियां थी, तो इस बढ़ती हुई डिमांड को ये लोग पूरे नहीं कर पाए। ये लोग कंपनियां पागल हो गई कि भाई चौबीस चौबीस घंटे हम लोग काम कर रहे हैं लेकिन ये डिमांड पूरी क्यों नहीं कर पा रहे। तो उस टाइम China को यहाँ पे दिखी अपॉर्चुनिटी। China वैश्विक मंच पर गया और इन सारी कंपनियों को बोला आ जाओ, सारे आ जाओ, हमारे देश में आ जाओ, हम तुमको सस्ता इंफ्रास्ट्रक्चर देंगे, सस्ती बिजली, सस्ता पानी, सस्ती लेबर, सस्ती जमीन, सस्ता सब कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए देंगे, सस्ती सड़कें बना के देंगे तुमको, ताकि तुम अपना धंधा यहाँ पे चला पाओ। और जो साला हमारा मजदूर टाइम पे नहीं आया उसको लात मार के निकाल दो, हम तुम्हें नया मजदूर देंगे, कोई स्ट्राइक नहीं होगी, कोई मजदूरों की यहाँ पे हड़ताल नहीं होगी। और ये सारी बड़ी बड़ी कंपनियां उस टाइम एक नई जगह की तलाश में भी थी, तो उनको अच्छी अपॉर्चुनिटी China में उस टाइम लगी, तो इन्होंने वहां पे जाके अपने सारी फैक्ट्री, सारे गोदाम शिफ्ट कर दिए। और China के पास उस टाइम जनसंख्या इतनी थी, सारे बेरोजगार, किसी के पास नौकरी नहीं। हम लोग तो गाइस दो हज़ार ग्यारह में सौ करोड़ के ऊपर पहुंचे, ये लोग उन्नीस सौ नब्बे में सौ करोड़ पार कर चुके थे, एक सौ दस करोड़ के आसपास जनसंख्या थी। तो सोचो इनके पास उस टाइम कितनी जनसंख्या थी। और बेरोजगारी के टाइम पे इन्होंने उन सारी कंपनीज को बुला लिया, जिससे इनके लोगों को भी रोजगार मिला, China में पैसा आया, पैसा इन्वेस्ट हुआ, लोगों को रोजगार मिला, लोगों ने जाके वो मार्केट में खर्च करा तो China की सरकार को टैक्स भी मिला। इस तरह से वो अमीर हुई। लेकिन कहानी सिर्फ यही नहीं है गाइस, चीन की चाल इससे भी आगे थी। अब समझाता हूं कैसे। अब इन्होंने कंपनीज के सीईओज और मालिकों को बुलाया, आओ भाई साहब आओ इधर आओ, हम तो हमें बताओ क्या चाहिए तुम्हें। अब इन मालिकों ने कहा भाई साहब हमें स्किल्ड आदमी चाहिए। स्किल्ड आदमी चाहिए? कैसा स्किल्ड आदमी चाहिए? भाई साहब हमें पेंटर चाहिए। अच्छा पेंटर चाहिए। सारी जनसंख्या इनकी मजदूरों वाली थी। इन्होंने कहा हाँ भाई दो लाख नौकरियां, दो लाख वैकेंसीज निकली है पेंटर की, दो महीने का कोर्स है, कौन करेगा, आओ लगो सारे। China की जनता पागल हो गई। उन्होंने कहा दो महीने का कोर्स है भाई साहब, पेंटर बन जाएंगे, उसके बाद नौकरी मिलेगी। पूरी जनता भाग भाग के सारा कोर्स करा, कंपनियों को इन्होंने स्किल्ड वर्कर दिए। इस तरह से China आगे बढ़ने के लिए एक उसको सीख मिली कि किस तरह से आगे बढ़ना है। लेकिन ये जो स्किल्स इन जनता में जा रही थी, ये China के आगे बहुत काम आने वाली थी। अब ये लोग जिन्होंने स्किल्स सीखी, इनमें से कुछ रिस्क टेकिंग एबिलिटी के भी थे, कुछ इनमें से बिजनेस माइंडेड लोग भी थे। उन्होंने क्या करा, ये लोग China के Bank के पास गए, सरकार हमें लोन दे दो, हम अपनी कंपनी खोलना चाहते हैं, हम स्किल्ड हैं, हमने बहुत मेहनत करी है, हम ये सारा टैलेंट हमारे अंदर है। अब सरकार ने देखा यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, ये लोग स्किल्ड है, अगर इनको लोन दिया जाए तो ये लोग आगे बड़ी-बड़ी कंपनियां बना सकते हैं और हमारा देश आगे निकल सकता है। तो चीन की सरकार ने इन लोगों को मौका दिया, इन लोगों को चीन की सरकार ने सस्ते ब्याज दरों पे लोन दिया, इन लोगों ने अपनी कंपनियां खोली, कार्बन, ये नई नई मोबाइल की कंपनियां आने लगी। लेकिन कॉपी करेंगे तो कितना करेंगे, कभी ना कभी तो फेल होंगे। अब इनका सारा चोरी का और कॉपी का कॉन्सेप्ट था। फोन आया, सुबह चल रहा है, शाम को खत्म। उस टाइम ये डायलॉग बना था, चीन का सामान चल गया तो चाल चांद तक, नहीं तो शाम तक। तो इन लोगों ने धीरे धीरे गलतियां कर करके अपना घटिया सामान बना बना के धीरे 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 सीखना चालू किया। और आज China Vivo, Oppo, Realme, OnePlus, ये सब कंपनियों का बाप बन चुका है। सारे वर्ल्ड पे छा चुकी हैं चाइनीज कंपनियां, मोबाइलों की, टीवी की, गाड़ियों की, किसी भी चीज की कंपनी ले लो, China की इस टाइम वर्ल्ड पर छा चुकी है। क्योंकि इन लोगों ने गलतियां करके सीखा है। पहले तो ये लोग क्या करते हैं, दुनिया की कॉपी करते हैं, फिर उसकी हजारों गलतियां कर लेते हैं खुद, और उन गलतियों को खुद अपने देश में और बाहर के देशों में बेच के इनको पता पड़ जाता है क्या गलती कर रहे हैं, उनको सुधार सुधार के सुधार सुधार के फिर एक नई कंपनी पैदा करते हैं जो इन सारी सही चीजों को करती है, गलतियां नहीं करती। पुरानी कंपनी को बंद कर देते हैं, मालिक वही रहते हैं। अब उसने पुरानी कंपनी में जो गलती कर ली वो उस कंपनी का नाम डूब गया। अब उसने नई कंपनी Xiaomi चालू करी, नई कंपनी Realme चालू करी, अब उसमें सारी पुरानी गलतियों से सीख के अपना नया टैलेंट उसमें घुसेड़ा, तो Xiaomi का फोन चल गया दुनिया में सस्ते दामों पे। इंडिया में उस टाइम जब Xiaomi का फोन आया उसने धूम क्यों मचाई? क्योंकि इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी इतने सस्ते दामों पर प्रोवाइड कौन करवा सकता है? China. और इतने सस्ते दामों पर ये इसलिए प्रोवाइड करवा पाया क्योंकि China हर चीज बड़ी बल्क में करता है। आप यूट्यूब पे सर्च करो, आप गूगल करो, China में बल्क में एक छोटी सी चिप की भी ना बड़े-बड़े हॉल वाली दुकानें हैं। China की जो इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट है, जैसे हमारा दिल्ली में नेहरू प्लेस हो गया, कुछ नहीं है China की मार्केटों के आगे। एक चिप, एक मेमोरी कार्ड हो गया, एक चिप, इसके भी बड़े बड़े गोदाम हैं, आप सर्च करो आपको मिल जाएगा। इसलिए China इतना आगे, क्योंकि बल्कि जब हो जाता है सब कुछ तो उसको बनाने में कॉस्ट बहुत कम आती है। अब 20 लाख रुपए की मशीन लगाई, 20 लाख रुपए की मशीन से आप 1000 पीस बना रहे हो और उसी 20 लाख रुपए की मशीन से आप 1 लाख पीस बना रहे हो, तो फर्क है ना। जो 1 लाख पीस बनाएगा उसी 20 लाख की मशीन से उसको सस्ते पड़ेंगे। China ने यही किया। और वहां की जो होम कंपनीज थी जो China ने खुद बनाई, उनको एक फायदा ये हो गया कि उनको स्किल्ड वर्कर मिली। नट बोल्ट कसने वाला अलग है, पेंटर अलग है, आइसक्रीम जमाने वाला अलग है, रेफ्रिजरेटर वाला आदमी अलग है। हिंदुस्तान की तरह नहीं कि हाँ सर पैसे दे दो सर, दस हजार रुपए दे दो सर, कुछ भी कर देंगे। हिंदुस्तान की मम्मियां जब हमारे घर में डीटीएच लगाने वाला ऊपर आता है तो वो डीटीएच की तार ठोक रहा होता है, उससे पर्दा ठुकवा लेती हैं, उससे नल सही करवा लेती हैं। China की मम्मियां नहीं कर पा रही हैं सब, उनको लिए बेचारों के लिए प्लम्बर अलग आ रहा है और डीटीएच वाला अलग आ रहा है। तो ये थोड़ा सा उनकी मम्मियों को थोड़ा सा डिसएडवांटेज है, लेकिन इससे देश तो आगे बढ़ा है। <laughs> और इन्होंने लेबर पे इतनी सख्ती कर दी, इन्होंने बोला भाई बात सुन, कंपनी के मालिक तू मेरी बात सुन, जो बंदा लेबर तुमने उसको 8 बजे का टाइम दिया, अगर वो आठ बज के एक मिनट पे आ रहा है लात मार के निकालो साले को। तो वहां पे लेबर के अंदर भी डर पैदा हो गया, भाई जल्दी पहुंचना है नहीं तो ये लोग हमें निकाल देंगे, हड़ताल कर नहीं सकते, कम्युनिस्ट देश है, लोकतंत्र है नहीं। कंपनी ने बोला भाई 8 बजे आना है, 7:40 पे पहुंच गया, गुड मॉर्निंग सर, आ गए हैं सर, बताइए सर, हुक्म कीजिए क्या करना है। तो इसलिए इन देशों को आगे बढ़ने में बहुत आसानी हुई। ऐसा ही जापान में है, जापान भी इसलिए आगे बढ़ा। जापान पे भी खैर अलग वीडियो बनाएंगे। 1945 में जब उसके पास ऊपर हिरोशिमा नागासाकी पे परमाणु बम गिरा तो दुनिया ने कहा इसको 200 साल लग जाएंगे आगे बढ़ने में, लेकिन अगले 20 साल में जापान ने अपने देश में ओलंपिक गेम्स करवा दिए। खैर अभी China की बात करते हैं तो हमने जैसे बताया इस तरह से China मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया पूरी दुनिया का, सुई से लेके जहाज तक अच्छी से अच्छी क्वालिटी और घटिया से घटिया क्वालिटी का ये लोग आज अपने देश में बना रहे हैं और पूरी दुनिया में बेच रहे हैं। जो अ, हमारे देश में अभी गलवान घाटी के बाद बायकॉट China हुआ, हाँ इससे China को काफी नुकसान हुआ है, उसके दिवाली पे उसका बिजनेस काफी हद तक कई परसेंट तक डाउन हुआ है, लेकिन हम पूरी तरह से China को बायकॉट इस तरह से नहीं कर सकते। हम बायकॉट China को तब कर सकते हैं जब हम China वाली नीतियां खुद अपने देश में अपनाएं। हमारे देश में स्किल इंडिया प्रोग्राम चल रहा है, लेकिन मेरी नजर में अभी उतना वो इफेक्टिव नहीं है। उस पे हमारी सरकार को, मोदी जी ने बहुत अच्छा प्रोग्राम चालू कराया खैर स्किल इंडिया, उस पे थोड़ा सा और काम करने की जरूरत है। हमें एक्सीलेंट बंदे निकालने हैं जो अगर किसी कंपनी में लेबर के तौर पे भी काम करें इंडिया में तो वो कंपनी आगे बढ़े, और अगर वो बंदा अपनी कंपनी खुद की खोले, अपना खुद का ब्रांड बनाना चाहे तो वो भी उसको ग्रो करे। जब तक ज्ञान नहीं होगा, उनमें अच्छी स्किल नहीं होगी, तब तक वो कर नहीं पाएंगे। तो हमें भी स्किल भरनी पड़ेगी अपने लोगों में, जैसे China ने अपने लोगों में भरी। आज वो माल दे बेचने में दुनिया में छा चुका है, इंडिया भी छा सकता है। इंडिया पुराने जमाने में सोने की चिड़िया था, दोबारा इंडिया बन सकता है सोने की चिड़िया, अगर हम अपने लोगों पे ध्यान दें, अपने लोगों को स्किल दें। तो इंडिया के लोगों में इतना दिमाग है, पूरी दुनिया पे राज कर सकते हैं वो। और कई लोग कर भी रहे हैं। बड़ी बड़ी कंपनियों के सीईओ, सुंदर पिचाई गूगल और अल्फाबेट का सीईओ है, माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ इंडियन है, अडोबे की सीईओ इंडियन है। तो इंडिया वाले लोगों में दिमाग इतना है, बस हम लोग उसको लगा नहीं पा रहे, उसको डेवलप नहीं कर पा रहे, उसको स्किल्स में बदल नहीं पा रहे। अगर ये करें तो हमारा देश बहुत आगे बढ़ सकता है गाइस। लेकिन चीन के बाहरी मामलों का तो हमने बहुत देख लिया है कि चीन बिजनेस कैसे करता है और चीन दूसरे देशों को किस तरह से लूटना चाह रहा है। आप चीन के आंतरिक मामलों में घुस के देखते हैं कि चीन आखिर जो अपने आप को दिखाता है वो अंदर से कैसा है। गाइस, चीन के बीच में जो ये लाइन दिख रही है आपको, लाइन के राइट हैंड साइड पे असली चीन है, इसको कहते हैं Han China. आपने सुना होगा Han China, ये वही चीन है जो इस लाइन के राइट हैंड साइड पे, यहाँ पे ही चीन का हंड्रेड परसेंट विकास है। इस लाइन के इधर चीन की असली गरीबी शुरू होती है। इस लाइन के इधर पूरा पहाड़ी एरिया है, रेगिस्तानी एरिया है। और दूसरा, चीन के नॉर्थ वेस्ट रीजन में एक राज्य है Xingiang प्रांत, ये मुस्लिम बहुल इलाका है मेनली। यहाँ पे कजाक्स लोग, उज्बेक लोग, कुछ रशियन लोग भी रहते हैं, बुद्धिस्ट लोग भी रहते हैं, मंगोलिया वाले, क्योंकि इसका बॉर्डर देखो, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, रशिया, मंगोलिया, इन सबसे मिल रहा है। तो यहाँ पे इन सब देशों की विविधता भी है। यहाँ पे China मुस्लिम लोगों पे अत्याचार करता है, यहाँ पे औरतों को बुर्का पहनना मना है। अगर कोई मुस्लिम औरत Xingiang प्रांत में घुटने से नीचे की ड्रेस पहन ले तो इसकी पुलिस उस औरत के कपड़े सड़क के बीच में खड़े होकर घुटने के पास से काट देती है। ये मुस्लिमों पे अत्याचार हो रहा है, लेकिन ये OIC, organisation of Islamic countries, इनको ये सब नहीं दिखता। Pakistan को ये सब नहीं दिखता कि Xingiang प्रांत में उइगर मुसलमानों के ऊपर China कितना अत्याचार कर रहा है। कश्मीर में एक गलती से गोली चल जाए, एक गलती से डंडा चल जाए, पत्थर चल जाए, Pakistan और ये सारे मुस्लिम देश, हाय मेरा कश्मीर, हाय मेरा कश्मीर, कश्मीर में भारतीय सेफ नहीं है, कश्मीर के मुस्लिम सेफ नहीं है, ये अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उठाते हैं। इसको उठाओ ना, Pakistan का जो नाजायज बाप है चीन, वो उसी की कौम के मुसलमानों को Xingiang प्रांत में अत्याचार उन पे कर रहा है, उस पे तो Pakistan कभी नहीं उठाएगा। इंटरनेशनल राजनीति बहुत गंदा कीचड़ है गाइस, ये अपने स्वार्थ के हिसाब से चलता है। Pakistan को जब तक चीन से स्वार्थ है तब तक ये लोग China पे उंगली नहीं उठाएंगे। आज इनकी दुश्मनी China से हो जाए, एक मिनट में Xingiang प्रांत का मुद्दा पूरी दुनिया में उठ जाएगा। खैर, ये मैं नहीं कह रहा हूं कि Xingiang प्रांत में महिलाओं के साथ ये होता है। आप यूट्यूब पे सर्च करो बीबीसी न्यूज Xinjiang गर्ल, आपको सब पता चल जाएगा। बीबीसी न्यूज ने एक चाइनीज लड़की का इंटरव्यू लिया है, उसने अपनी आप बीती बीबीसी न्यूज पे बताई है। अगस्त 2018 में आई एक यूनाइटेड ह्यूमन राइट्स पैनल की रिपोर्ट के अनुसार China ने करीब 10 लाख यानी 1 मिलियन उइगर मुसलमानों को डिटेंशन सेंटर में रखा है, जिसे China अपने शब्दों में वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर कहता है। यहाँ पे इन लोगों के, के खिलाफ अत्याचार किया जाता है, इन लोगों को यातनाएं दी जाती हैं, काम करवाया जाता है। वही सब जो आदिकाल में जो ये क्रूर राजा महाराजा करते थे, वो China उइगर मुसलमानों के साथ कर रहा है आज की डेट में। ये सब इन ओआईसी के सत्तावन मुस्लिम देश, जिसमें अफ्रीका, एशिया, इन सब के सत्तावन पूरी दुनिया के मुस्लिम देश आते हैं, इनको ये नहीं दिखेगा। इनको बस इसराइल ने अगर फिलिस्तीन जैसे मुस्लिम देश पे दो गोलियां चला दी वो दिखता है, कश्मीर में अगर कुछ हो गया वो दिखता है, बाकी China का इनको नहीं दिखेगा कभी जिंदगी में। लेकिन China को एक बात ध्यान रखनी चाहिए, अपने अंदर और अपने और पड़ोसी देशों के साथ वो कुछ भी कर ले, लेकिन आज की डेट में हिंदुस्तान से पंगा नहीं ले सकता वो, क्योंकि हिंदुस्तान की ताकत China के लगभग बराबर पहुंच चुकी है। हाँ, संख्या में थोड़ा चाइनीज ज्यादा है। उन, मैं आपको बताऊं अंदर की बात, उनके पास ऐसे एयरक्राफ्ट्स हैं, ऐसे हेलीकॉप्टर्स हैं जो China में भारत की तरफ आने के लिए हिमालयाज को पार नहीं कर सकते बिना एयर रिफ्यूलिंग के। और दूसरा, हिंदुस्तान के पास कई ऐसे पोस्ट्स हैं जो हाइट पे हैं और पहाड़ी लड़ाई में हमेशा हाइट का फायदा होता है। तो China को थोड़ा सा यहाँ पे संभल के रहना पड़ेगा। गलवान घाटी में उसने कायरतापूर्ण अम-, अपने हमले तो किए हैं, लेकिन उसके 40 जवानों को मौत के घाट उतारा गया है हमारे जवानों द्वारा। हालांकि हमारे भी 20 जवान, अ, शहादत को हासिल हुए हैं, लेकिन ये लोग हमारे जवान जो हैं ये कभी नहीं मरते। जो श-, देश के लिए शहीद हो गया वो तो अमर है, वो तो कभी मर ही नहीं सकता, वो तो हमारे दिलों में हमेशा हमारे मरते दम तक जिंदा रहेगा। इन China वालों को कभी मिलना चाहिए हमारे गोरखा रेजिमेंट के लोगों से, ये इनको बताएंगे। हमारे राजपूताना रेजिमेंट के लोग अपनी मूंछों पे ताव देते हुए इनको जब तोड़ेंगे ना China वालों को, तब इनको पता चलेगा। हिंदुस्तान के सैनिक सियाचिन बॉर्डर पे पूरे साजो सामान के साथ कई कई बार पूरे साल तक खड़े रहते हैं, सर्दियों में भी। और China के जवान सियाचिन बॉर्डर से थोड़ा सा पीछे, जहां सियाचिन से थोड़ी सी कम सर्दी पड़ती है, वहां पे ठंड के कारण अकड़ के मरे हैं। ये अंतरराष्ट्रीय न्यूज चैनलों की रिपोर्टें हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूं। तो उसको अपनी औकात में रहना चाहिए, हिंदुस्तान से ज्यादा पंगे नहीं लेने चाहिए, नहीं तो China के लिए बहुत बुरा हाल होगा। तो China के बुरे दिन लगभग स्टार्ट हो गए हैं। कोरोना के बाद से, अ, विश्व में उसकी छवि भी खराब हुई है। तो हिं-, हिंदुस्तान के पास इस टाइम बहुत अच्छा मौका है। और दूसरा, रशिया यूक्रेन युद्ध में यूक्रेन और रशिया से भी काफी कंपनियों ने अपने हेडक्वार्टर्स और अपनी फैक्ट्रीज बंद करी है। तो हिंदुस्तान के पास इस टाइम बहुत अच्छा मौका है उन सारी कंपनीज को बुलाने का, क्योंकि वो कंपनीज जब आएंगी तो उनको अगर अच्छा माहौल हमने दिया तो China की जो कंपनीज है जो कोरोना के बाद से China में, अ, परेशान है, तो वो भी आ सकती हैं हमारे पास। तो इंडिया के पास एक बहुत अच्छा मौका है उन कंपनीज को बुलाने का। खैर, इस वीडियो में गाइस हमने बात करी China की। अब आने वाले वीडियो में हम अमेरिका की बात करेंगे और, अ, हमारे प्रधानमंत्री श्री मोदी जी जो क्वाड देशों की बैठक में अभी जापान में गए हैं, उससे China को क्या प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि ये बैठक एक तरह से China के खिलाफ प्लानिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जापान भी चीन का दुश्मन है, अमेरिका भी, इंडिया भी और ऑस्ट्रेलिया भी। ऑस्ट्रेलिया तो खैर अलग थलग रहता है, उसको ज्यादा किसी में उंगली करने की दिक्कत नहीं है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया थोड़ा बहुत चीन को अपना दुश्मन मानता है। और क्वाड देश में जब हम चारों मिलके चीन के खिलाफ कोई कूटनीतिक चाल रच सकते हैं, तो ये इम्पो-, अ, बैठक बहुत इंपॉर्टेंट चल रही है, इसकी भी रिपोर्ट हम आपको देंगे। और खैर, ये फोटो तो देख के हर भारतीय का सीना गर्व से चौड़ा हो गया है, जब हमारे प्रधानमंत्री श्री मोदी जी जापान के प्रधानमंत्री के साथ फ्रंट रो में चल रहे हैं और अमेरिका के राष्ट्रपति और बाकी जो क्वाड देशों के, अ, मुख्य सचिव आए हुए हैं वो सब पीछे चल रहे हैं। तो इससे हमारा सीना बहुत चौड़ा हुआ है। तो भारत एक विश्व गुरु और एक विश्व में महत्व कंट्री के तौर पे उभरा है कोरोना काल के बाद खास तौर पे। तो अगले वीडियोस में हम अमेरिका का काला सच उजागर करेंगे, क्योंकि अमेरिका भी लुटेरा है China जैसा ही, उसने भी बहुत गलत गलत कांड किए हैं, उसका, उसका भी कच्चा चिट्ठा मैं खोलूंगा आपके सामने, थोड़ा सा वेट करो दो चार दिन का, और ये क्वाड मीटिंग को भी कवर करेंगे। तो गाइज ये मेरे चैनल का दूसरा वीडियो था, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। और गाइज यार इस वीडियो को फैला दो, इस वीडियो को फैला दो जितना हो सकता है, अपने भाई को सपोर्ट करो, <laughs> लाइक सब्सक्राइब और शेयर, ये तीनों चीज कर दो। तो गाइज अभी के लिए मैं आपसे विदा लेता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम।